The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
कि जो lipid प्रोफाइल टेस्ट होता है वो आपका cholesterol पकड़ लेता है और cholesterol के बारे में सब जानते हैं और आप लोग उसके लिए lipid प्रोफाइल नाम का या cholesterol नाम का टेस्ट कराते हैं। कई लोग सिर्फ टोटल cholesterol कराते हैं जो कि गलत है, उसका कोई खास इस्तेमाल यूज़ नहीं है। अल्टीमेटली हमें पूरा फास्टिंग lipid प्रोफाइल चाहिए होता है हमें, और फास्टिंग में आपको ध्यान रखना होता है कि आप जो हैं कम से कम 12 घंटे की फास्टिंग हो। अगर आप 12 घंटे फास्टिंग करने के बाद करने के बिना टेस्ट कर लेते हैं तो वो टेस्ट का हमारे लिए कोई ख़ास फ़ायदा नहीं होता, हम उसमें से कुछ खास निष्कर्ष नहीं निकाल पाते। सो 12 घंटे फास्टिंग सबसे पहला रूल आपको cholesterol के लिए इस्तेमाल करना है। नंबर आ, क्या है, 12 घंटे फास्टिंग रखना है, मतलब रात को 9 बजे खाना खाया तो सुबह 9 बजे के बाद खून निकलेगा, यानी कि 14 घंटे फास्टिंग की जरूरत नहीं है, 12 घंटे फास्टिंग। उसके बाद जो दूसरा एस्पेक्ट याद रखना है आपको आ, <clears throat> cholesterol के आ, इसमें कि पूरा कंप्लीट cholesterol लेवल कराने हैं आपको। आपका lipid प्रोफाइल में आएगा आपका टोटल cholesterol, टोटल triglycerides, उसके बाद में उसके जो छोटे बच्चे पैदा होते हैं बैड cholesterol में LDL, vldl, good cholesterol में HDL, उनका रेशियो, उनका ये वो, बहुत सारी चीज़ें मायने रखती हैं इसमें, याद रखिए। और <clears throat> इसी के चलते आ, cholesterol का आंकलन किया जाता है, what ever you call it, कि cholesterol जो है आपके लिए कितना खतरनाक है और आपका cholesterol लेवल जो है वो आपको किसी प्रकार से दिक्कत देगा या नहीं देगा। सो, जब बात आती है कि क्या cholesterol आपको दिक्कत देगा, तो सबसे पहले मैं क्लियर कर दूं कि cholesterol खुद से किसी को भी हार्ट अटैक नहीं कर देता। cholesterol की मात्रा चाहे आपकी 2 गुना ज़्यादा हो या 10 गुना ज़्यादा हो, डायरेक्ट जाके खून की नसों में चिपकने नहीं लग जाएगा। उसको चाहिए ट्रिगर। सो, जब ट्रिगर होगा, जैसे कि high blood pressure, continuously high blood pressure, या फिर शुगर ज़्यादा हो, या फिर कहीं इन्फ्लामेशन हो बॉडी के अंदर, बॉडी के अंदर स्ट्रेस ज़्यादा हो, ऐसे सारे सिचुएशंस में आपके खून की नसों में क्रैक्स आ जाते हैं, मान लीजिए इंजरी हो जाती है इंटरनल एंडोथीलियम में, और उसके ऊपर जाके लग जाता है आपका cholesterol, और वहाँ पे cholesterol के साथ स्टिकीनेस होता है, स्टिकी सब्सटेंस है, वैक्स लाइक सब्सटेंस है, तो प्लेटलेट्स और खून की नसें और दूसरी तीसरी फलानी धमकानी चीज़ें आ खून की जो सेल्स हैं वो आके चिपकने जल जाते हैं और चिपक चिपक के वहाँ एक प्लाक बन जाता है, क्लॉट बन जाता है। शरीर उसको कैल्शियम डिपॉजिट करके फिक्स करने की कोशिश करता है, वरना वो वहां से टूट के आगे जाके छोटी नस में ब्लॉक कर देगा। तो ना गलती कैल्शियम की, ना गलती cholesterol की है, गलती किसकी है? गलती आपकी है। गलती है आपकी कि आप जो है ब्लड प्रेशर, शुगर और स्ट्रेस और इसको कंट्रोल नहीं करते, शरीर की रेगुलर एक्सरसाइज नहीं करते। तो जब cholesterol की गलती नहीं है तो फिर lipid प्रोफाइल पे इतना जोर क्यों? दुनिया भर के लोग cholesterol हो जाने पे डरते क्यों हैं? इसकी जानकारी आज हम आपको दे रहे हैं। क्योंकि पहले लगता था कि cholesterol जब ज़्यादा हो जाएगा तो cholesterol अटैक करेगा, अब वो आगे रिसर्चेस में प्रूफ हुआ है ऐसा कुछ ना है। जी हाँ, बैड cholesterol मतलब vldl और LDL अगर ज़्यादा होगा और फिर आप ये सब स्ट्रेस करेंगे तो और ज़्यादा मात्रा में चिपकेगा। जब ज़्यादा चीज़ें होगी तो ज़्यादा चिपकेगा। बहुत सिंपल सी चीज़ है, है कि नहीं वो? तो इसलिए ज़्यादा मात्रा में ना रखें, उसको कंट्रोल में रखना आवश्यक है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ज़्यादा हो गया तो हो ही जाएगा। ओके, ऐसे भी बहुत लोग हैं दुनिया में जिनका ज़्यादा ज़्यादा cholesterol है लेकिन वो गड़बड़ी नहीं करता। तो इसमें जो सबसे अच्छा cholesterol आपको रखना है वो है आपका HDL, high density lipoprotein, जिसको गुड cholesterol भी कहते हैं। इसको कोशिश करके आपको 50 के ऊपर रखना है। 50 के ऊपर रखने के लिए जो पहला और सबसे ज़रूरी चीज़ आपको चाहिए वो है वर्जिश। फिजिकल एक्टिविटी से HDL बढ़ता है और किसी चीज़ से नहीं बढ़ता। जितनी ज़्यादा फिजिकल एक्टिविटी करेंगे उतना बेहतर होगा, जितना ज़्यादा बैलेंस डाइट खाएंगे गुड cholesterol के लिए उतना बेहतर होता है। Right, that is the thing. ऐसी कोई स्पेसिफिक चीज़ नहीं है, राइट। बैलेंस डाइट ज़रूरी है। अगर आप बैलेंस डाइट नहीं जानते तो बैलेंस डाइट वाला वीडियो देखिएगा। नंबर दो पे आएगा LDL यानी बैड cholesterol, जिसको कहते हैं लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन। ये भाई साहब जो है प्लाक बनाने में सबसे ज़्यादा हानिकारक माना जाता है और इसके साथ जो इसका जोड़ीदार है उसको कहते हैं very low density lipoprotein, VLDL। ये दोनों बैड माने जाते हैं। अब वो LDL है वो लो डेंसिटी है, VLDL है वेरी लो है, तो इसको वेरी बैड बोल दीजिए, वेरी बैड। जी हाँ, आजकल की दुनिया में जब के कार्बोहाइड्रेट का कंजम्पशन बढ़ गया है, सब कुछ गेहूं से या मैदे से बन के आपको पैकेट में मिल जाता है, चाहे वो डबल रोटी हो, पाव हो, भाजी हो, पा, पाव हो, ब्रेड हो, पिज्ज़ा हो, बर्गर हो, वो सब में आपको बहुत ज़्यादा मात्रा में कार्ब्स मिल रहे हैं और मीठा मिल रहा है, शुगर मिल रहा है, चीनी मिल रही है। हाई कार्ब डाइट से हमें तो सोच के लगता होगा कि cholesterol तो भैया सिर्फ तले से बढ़ता है, कार्ब से थोड़ी बढ़ता है। जी नहीं, ये वाला वेरी लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन जो है ये हाई कार्ब डाइट से बढ़ता है। तो कार्बोहाइड्रेट कम करेंगे तो VLDL कम होगा, तेल घी बटर मक्खन मलाई कम करेंगे तो LDL कम होगा, एक्सरसाइज करेंगे तो LDL कम होगा, HDL बढ़ेगा, सलाद खाओगे तो सब में हेल्प होगी। तो ये हो गया आपका पूरा निचोड़। जाके इस निचोड़ को अपने शरीर के लिए, अपने सेहत के लिए इस्तेमाल करिए। और अनहेल्दी हीटिंग हैबिट्स जो है, चॉकलेट है, डेयरी प्रोडक्ट्स के जो डेयरी, देखो दूध खराब नहीं है, उसकी मलाई खराब है, ठीक है, और मीट खराब नहीं है, मीट के ऊपर की चर्बी खराब है, उसको बनाने का तरीके में बटर खराब है, तो जो खराब है उसको समझो। बेक्ड, बेक्ड चीज़ें जो है बाहर से ले लेके जो खाते हैं उसमें भी काफ़ी दिक्कतें होती हैं। प्रोसेस्ड फूड नहीं खाना है, फ्राइड फूड नहीं खाना है, ट्रांस फैट नहीं खाना है, ये सब चीज़ों से आपका cholesterol लेवल बढ़ता है, ठीक है। और फिजिकल एक्टिविटी करनी है और सिगरेट बीड़ी तंबाकू बंद करनी पड़ेगी। सिगरेट बीड़ी तंबाकू से दोनों ही तरफ से अंदर जो इंजरीज हैं वो बढ़ जाती हैं और भाई साहब आपको पछताना पड़ेगा। भाई साहब लवे, अरे यार इन्हों की हो गया। <clears throat> चलो, so sorry for that disturbance, this is my dog. So what can raise your, can other things raise your cholesterol? Yes, age है, जेनेटिक कंडीशंस हैं, वजन बढ़ेगा तो cholesterol बढ़ेगा। कुछ रेस यानी कि uh, कुछ टाइप की रेसेस हैं यानी कि uh, उनका cholesterol ज़्यादा ही होता है, अफ्रीकन अमेरिकन का cholesterol ज़्यादा ही होता है। सो, आपको क्या करना है, cholesterol को हर साल चेक करवाना है, अगर ज़्यादा है तो हर तीन महीने में चेक कराना है। And you do something about it, you take medicine और you do diet, you do exercise, you do all of that, right, and you do check checking regularly. तो रेगुलर चेकिंग में फिर हमें पता चलता है कि आपके साथ क्या हो रहा है, आपके साथ में क्या होने वाला है, राइट। और अगर आपको और भी सारे रिस्क फैक्टर है, बीपी शुगर हार्ट के जो रिस्क हैं, तो फिर हार्ट के भी टेस्ट ज़रूरी हो जाते हैं ताकि हार्ट की अटैक होने से पहले हम उसे पकड़ सकें। अगर आप समझ रहे हैं हम क्या कह रहे हैं, जो लोग यंग हैं उनके लिए ध्यान में रहें कि cholesterol जो है वो पहली बार चेक होता है नौ से ग्यारह साल की उम्र में। बच्चों का टेस्ट हर पाँच साल में होना चाहिए और जिनकी ख़राब है उनके दो साल में होना चाहिए। और बड़ों का टेस्ट जो है, जो बीस साल के ऊपर है, कायदे से वैसे तो उनका भी हर साल हर पाँच साल में होना चाहिए, लेकिन चालीस की उम्र के बाद, चालीस पैंतालीस की उम्र के बाद हर साल होना चाहिए। ये बेसिक हो गया आपका cholesterol, cholesterol की जांच, उसका इंटरप्रिटेशन, उसका फलाना, उनका ढमकाना। तो I hope आप लोगों को पसंद आ रही है बातचीत। अगर नहीं पसंद आ रही, नहीं समझ आ रही तो बता दीजिएगा खुल के, और नहीं और पसंद आ रहा है तो लाइक का बटन दबाइए, शेयर का बटन दबाइए, सबको बताइए, क्योंकि भाई साहब हर डॉक्टर ऐसे समझाता नहीं है जैसा हम समझा रहे हैं। और बीच बीच में थोड़ी सी कॉमेडी करनी पड़ती है ताकि आपको मनोरंजन और मन बना रहे और आप टिको, क्योंकि आप टिकते ही नहीं हो, नहीं तो आपको बहुत अच्छे लगते हैं <laughs> दूसरे videos. So so heart healthy diet, well weight management, regular physical exercise करिए, आपका cholesterol बेहतरीन रहेगा। इसके अलावा हमने बहुत कुछ बता रखा है आपको कि cholesterol कम कैसे करते हैं, उसके लिए खाने में क्या डालना है, फलाना फलाना। ओमेगा थ्री एंटीऑक्सीडेंट्स आपके लिए अच्छे होते हैं, ओमेगा थ्री को बढ़ाइए, ओमेगा सिक्स को कम करिए। उसके लिए हमारे ओमेगा सिक्स या ऑयल्स वाला वीडियो देखिए। याद रखिए इंडियन कुकिंग के लिए कुछ तरीके के ऑयल ज़्यादा बेहतर होते हैं, वो ऑलरेडी हमने बता रखे हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो देख लीजिएगा।
Olive oil is not one of that, right? We have the best oils are mustard oils, canola oil, rice bran oil, and basically जिसमें ओमेगा थ्री ओमेगा सिक्स रेशियो जो आइडियल हो, वन इज टू वन तो वन इज टू टू या वन इज टू फोर के आसपास हो, ये बेसिक होता है इंडियन कुकिंग के लिए, बिकॉज इंडियन डाइट में ऑयल्स बहुत ज़्यादा मात्रा में है एज कंपेयर टू बाहर के दूसरे जो देश की डाइट है। तो ये जानकारी अगर आपको समझ आई है तो प्लीज़ आगे को भेजिए, शेयर से शेयर का शेयर का बटन दबाइए। और cholesterol के बारे में जानने के लिए आप हमारे मेन हमारे चैनल मेन चैनल या यूट्यूब पे आप टाइप कर दीजिए cholesterol by Dr.Education, lipid profile by Dr.Education, triglyceride by Dr.Education, किसी भी चीज़ के बारे में Dr.Education डाल के सर्च करेंगे तो पिछले एक दो साल से हम वीडियो बना रहे हैं, डेढ़ दो हज़ार वीडियो है वहाँ पर, तो आपको वीडियो में कुछ ना कुछ तो मिली जाएगी जानकारी। यही उम्मीद से हम काम करे जा रहे हैं, आप लोगों के साथ की आवश्यकता है, साथ दीजिएगा, बात कीजिएगा। Thank you so much, stay connected, stay healthy.